हेलो दोस्तो दोस्तो रिलाइंज जी यो एर टेल बोड़ा फोन और आडिया के बाद अब बीएसनेल अपना फोर्जी सर्विस लॉंच करने जा रही है जी हाँ दोस्तो आपने बिल्कुल सही सुना है कि बीएसनेल अब अपना फोर्जी सर्विस लॉंच करने जा रही है यह BSNL ने अपने ओफेसियल वेबसाइड में अपडेट किया है तो पूरी डिटेल आज के वीडियो में बताने वाला हूँ BSNL का फोर्जी सर्विस कब सुरू होगा और कहां कहां सुरू होगा तो बने रहे हमारे वीडियो में अज शुरू से लेकर अंद तक देखते रहें हेलो फ्रेंड आप देख रहे हमारे यूटूब चैनल पिके टेकनिकल जोन मैं पंकच कुमार उमीद करता हूँ दोस्तों आप ये वीडियो को लाइक से जरूर करेंगे चलिए फरेंड वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप हमारे वीडियो को अब तक लाइक नहीं कियें तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कियें और आइडिया के बाद BSNL अपना फोर्जी सर्विस लॉंच करने जा रही है आपको पता ही होगा दोस्तो BSNL के अच्छे अच्छे पलान आते हैं जो की औरो टेलीकॉम ओपरेटर के अफेसा BSNL के पलान काफी सस्ते रहते हैं मगर दोस्तो BSNL का फोर्जी सर्विस ना होने के कारण BSNL पिछड रही थी जिसके कारण लोगों को काफी दिक्कत होती थी मगर दोस्तो फाइनली BSNL अपना फोर्जी सर्विस लॉंच कर रही है BSNL का फोर्जी टेंडर पहले ही पास हो चुका था BSNL के 30,000 टावर लगाने के लिए और यह पूरी तरह से कम्पलिट हो चुकी है तो BSNL का फोर्जी सर्विस सबसे पहले करनाटका में लॉंच हो रही है जी हाँ दोस्तो करनाटक के 130 सहर में BSNL अपना फोर्जी सर्विस शुरू करेगी तो BSNL अब गॉर्मेंट का वेट कर रही है कि कब वहाँ से हरी जंडी मिले और BSNL अपना फोर्जी सर्विस को लाइब कर सके तो सबसे पहले दोस्तो BSNL अपना फोर्जी सर्विस करनाटक में शुरू करने जा रही है वहाँ शुरू करने के बाद औरो इस्टेट में एक साथ लौंच कर देगी तो दोस्तो ये खबर निकल कर सामने आया था BSNL की और से की BSNL अपना फोर्जी सर्विस लॉंच करने जा रही है तो उमीद करता हूँ दोस्तो आपको यह वीडियो पसंद आया होगा आप इसे लाइक से जरूर करेंगे इसी परकार के टेक इनफोर्मेशन के लिए फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मैं इसी परकार का वीडियो लाता हूँ फिर मिलूँगा दोस्तो अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक किया